Hello everyone, welcome to my channel, so आज इस बीडियो में हम देखें कि nuclear magnetic moment वो कैसे निकालते है, nuclear magnetic moment for particular nucleus, जो भी हमार nucleus दिया होगा उससे कैसे हम nuclear magnetic moment निकालते है, वो देखेंगे, तो यह जो cushions है, वो based on nuclear shell model, जो application of nuclear shell model, जो एक application of nuclear shell model मैंने पहले upload किया था, जो उसमें हमने देखा था कि spin parity कैसे निका जालते हैं, तो एक question की throw मैं समझाओंगा, और समझाने की try करूंगा, और अगर आपको पूरा course देखना है, इस वीडियो के nuclear magnetic moment के उपर, तो आप मुझे आने काटिमी में जाकर follow कर सकते हो, वहाँ पे मैंने detailed course मैंने upload करके रखा है, तो आप वहाँ से जाकर follow कर सकते हो, searching my name Jilton Roy, और मैं निचे description में link देदूंगा, आप वहाँ से भी जाकर, click करके जाकर देख सकते हो, so चलो देखते हैं कि इस वीडियो में हम nuclear magnetic moment कैसे निकालते हैं, हमारे पास nuclear given है, यह nuclear given है, nucleus, और given है कि हमारे जो proton है, for proton GL और GS क्या है, तो GL equal to 1 है और GS equal to 5.586 दिया हुआ है, यह proton के लिए और Newton के लिए हमें यह दिया हुआ है, तो option यह है, तो हमें चेक करना है कि अभी क्या हो सकता है हमारा nuclear magnetic moment, so answer is that, solution is like that, आपे Z equal to 13, this is the proton, number of protons, so number of proton is 13 and number of neutron is 27 minus 13 is 14. So, neutron is even number, so no need to, I mean no rule of neutrons, since it is even number, and it is odd even type nuclei, so that's why हमें यहापे जो odd है, उसके उपर दियान देना है, और वो ही decide कर है कि हमारा nuclear magnetic moment क्या होगा, जैसे कि यहापे हमारा जो neutron है, proton है, वो odd number proton है, तो जब हम configuration बनाएंगे, तो यहाँ से ऐसे होगा configuration, मतलब जोब हम cell, shell को जो construct करेंगे, तो हर एक state का जो value होगी, यह होगा, और जैसे कि यहापे हमारा 2, 4 and 2, 5, यह हमारा हर एक state में कितने number of neutrons और proton हो सकता है, वो डिनेट कर सकता है, जैसे कि यहापे यह कैसे आता है, इसके एक formula है, जो 2J plus 1, जो हमने application of, फर्स्ट वीडियो में जो देखाता है, फर्स्ट application में, जहापे हमने spin parity निकाला था, तो हापे भी देखाता है, 2J plus 1, तो यह का value हागा 2 put करेंगे, हाफ पूट करेंगे हापे, 2 into half, यह तो 1, जो 1 plus 1, 2 हो गया, यहापे 3 by 2 put करेंगे, तो 3 होगा, 3 plus 1, 4 होगा, तो ऐसे आता है यह, तो यह configuration, अगर हम configuration जब हम बना लेंगे ऐसे, उसके बाद हमें देखना है कि हमारे जो unpair proton size case में, unpair proton वो कौन सी state में है, तो यहापे हम देख सकते हैं कि जो यहापे जो d orbital है, यहापे जो j equal to 5 by 2, यहापे हमारा unpair है, क्योंकि d orbital में यहापे हमारा जो 2 into 5 by 2 plus 1, तो 6 number of हमारे proton होना चाहिए, यहापे 3 है, तो यहापे हमारा unpair proton एक्सिस्ट है, तो उसके लिए हमारा j का value जो है, 5 by 2 है, और l का value जो है, वो हमारा 2 है, for l equal to 2 होता है, for d orbital, अब हमें देखना है, कि हमारे यह जो j का value है, 5 plus 2, वो हम कैसे मतला हमें, हमारा j equal to l plus s होता है, तो जब हम j equal to l plus s कैसे break कर सकते हैं, तो अगर हमारे j का, यहापे अगर l का value 2 रखा है, और s का value तो half होता है, spin half है, तो अगर l equal to 2 हो, और s equal to half, तो देखो, 2 plus 2, 4 plus 1, 5, 5 by 2 हो रहा है, तो हमें यह value मिल रहा है, मतलब अगर ऐसे break करेंगे, तो यह value मिल रहा है, तो उस case में, उस case में हमारा जो formula होता है, for that odd के लिए, तो odd के लिए हमारा formula होगा यह, 2.29 plus j, for all, j equal to l plus half, अगर हमारे j 5 by 2 हो है, अगर हमें l minus s करके निकाल मिलता, तो उस case में हमारा j का value, जो l minus s होता है, तो उस case में हमारा यह formula होगा, for odd proton के लिए, तो उस formula में थोड़ चेंज होगा, वो formula change क्या होगी, वो change होगा, देखते है, change यह होगा, j, मतलब mu equal to j plus 2.29 into, यहाँ पे into, okay, j by j plus 1 होगा, for all, हमारे j equal to l minus half के लिए, तो उस case में हमारा l यह हो जाता है, लेकिन इस particular case में तो हमारा j equal to l plus s करने से मिल रहा है, तो इसलिए हमारा formula, यह वाला formula हम use करेंगे, तो यहाँ पे जब j का value हम put करेंगे, तो j का value तो 5 by 2 है, तो 2.2, simplify करने से 2.50 आएगा, और जब हम add करेंगे, तो यह हमारा answer आजाएगा, तो जो यह answer है, तो हमारा answer जो, देखो, कौन से number पर match कर रहा है, यह वाला answer, तो इसलिए हमारा यह जो value है, इसका answer हो जाएगा, तो इस वीडियो में इतना है, अगर आप वीडियो अच लगाए, तो like, share and subscribe करना, और आने काड़ी में जाकर जरूर देखना, वहाँ पर मैंने detail code समझाया है, और पुरा theory मैंने समझाया है, वहाँ पर, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हूं,